आज के इस वीडियो में हम hydrogen bonding के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि आप जानते हैं, हम चैप्टर केमिकल बॉन्डिंग देख रहे हैं। इसके अंदर हमने ionic bond, covalent bond, coordinate covalent bond देखा है। आज हम hydrogen bond के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। आइए देखते हैं hydrogen bond का definition. Hydrogen bond, bond form between the hydrogen atom and highly electronegative atom like fluorine, oxygen, nitrogen is known as hydrogen bonding और hydrogen bond. Hydrogen bond एक ऐसा बॉन्ड है जो हाइड्रोजन और हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के बीच में पाया जाता है। याद रखें, hydrogen bond सेम मॉलिक्यूल या नहीं तो फिर डिफरेंट मॉलिक्यूल्स के बीच में पाया जाता है। ऐसे मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन एटम जिसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है, वो एडजेसेंट मॉलिक्यूल के हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम या नहीं तो फिर सेम मॉलिक्यूल के हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के बीच में बॉन्ड फॉर्म करता है। अगर आप देखें तो पोलार कोवालेंट बॉन्ड के बारे में हमने पढ़ा था। जैसे कि आप जानते हैं, कोवालेंट बॉन्ड के अंदर दो एटम्स ऐसे हैं जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस है, तो ऐसे एटम्स के बीच में पाए जाने वाला covalent bond polar covalent bond कहलाता है। इसकी वजह यह है कि covalent bond sharing of electrons की वजह से बनता है, और आप जानते हैं जब भी किसी एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है तो इलेक्ट्रॉन पेयर उसकी तरफ ज़्यादा खींचा जाता है, जिसकी वजह से हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर पार्शियल नेगेटिव चार्ज और लोअर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, जिसे पोलार कोवालेंट बॉन्ड कहते हैं। याद रखें, पोलार कोवालेंट बॉन्ड की वजह से हाइड्रोजन एटम के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आता है। इसी पार्शियल पॉजिटिव चार्ज की वजह से हाइड्रोजन एटम किसी और हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से बॉन्ड फॉर्म करता है, जिसे hydrogen bonding कहते हैं। याद रखें, hydrogen bonding टू types की है, इंटरमॉलिक्यूलर hydrogen bonding और intramolecular hydrogen bonding. Intermolecular hydrogen bonding और intramolecular hydrogen bonding के बारे में पढ़ने से पहले इनके मीनिंग देखते हैं। Intra माने विद इन, यानी कि मॉलिक्यूल के अंदर, और Inter यानी इन बिटवीन, यानी कि दो मॉलिक्यूल के बीच में। याद रखें, अगर hydrogen bonding दो मॉलिक्यूल के बीच में पाई जाती है तो उसे इंटरमॉलिक्यूलर hydrogen bonding कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे ये एक एच एफ मॉलिक्यूल है और ये एक एच एफ मॉलिक्यूल है। यहाँ पर एक एच एफ मॉलिक्यूल के हाइड्रोजन और दूसरे एच एफ मॉलिक्यूल के फ्लोरीन के दरमियान में बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, इसे hydrogen bond कहते हैं। और ये चूँकि दो मॉलिक्यूल के बीच में है, इसे इंटरमॉलिक्यूलर hydrogen bonding कहते हैं। और intramolecular hydrogen bonding की अगर बात करें तो hydrogen bonding जो एक मॉलिक्यूल के अंदर पाई जाती है तो उसे Intra molecular hydrogen bonding कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल। ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल के अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पर एक ऑयल है जिसके अंदर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के दरमियान इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की डिफरेंस की वजह से हाइड्रोजन एटम के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आता है, जो करीबी हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम जो कि ऑक्सीजन है उससे बॉन्ड फॉर्म करता है। याद रखें ये hydrogen bond जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के दरमियान में है वो मॉलिक्यूल के अंदर है, यानी कि विद इन द मॉलिक्यूल है। इसी वजह से इसे Intra molecular hydrogen bond कहते हैं। याद रखें अगर मॉलिक्यूल्स के बीच में hydrogen bonding पाया जाए तो उसे inter molecular hydrogen bonding कहते हैं, और अगर किसी मॉलिक्यूल के अंदर hydrogen bonding पाया जाए तो उसे Intra molecular hydrogen bonding कहते हैं। यहाँ पर गौर करने की बात यह है कि Inter माने बिटवीन और Intra माने विद इन। और hydrogen bonding की अगर बात करें तो हाइड्रोजन एटम और हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के बीच में पाया जाने वाले बॉन्ड को hydrogen bond कहते हैं। ये दो टाइप के होते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर hydrogen bonding और Intra molecular hydrogen bonding.